हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है national seed corporation limited का एग्ज़ाम है डिप्लोमा ट्रेनिंग का 25 नवंबर को इवनिंग शिफ्ट में। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे डिप्लोमा ट्रेनिंग एग्रीकल्चर और MECHANICAL का PREVIOUS YEAR PAPER जो 2018 में हुआ था। उस टाइम पेपर ऑफलाइन हुआ था, लेकिन इस बार एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। DT के लिए टोटल 100 क्वेश्चन आता है, जिसमें से 70 टेक्निकल और 30 नॉन टेक्निकल रहता है। इसके सिलेबस और एग्जाम पैटर्न का एक वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख लीजिएगा आप लोग। तो question number 1, Joule cycle is used in, तो जूल साइकिल का यूज होता है गैस टरबाइन में यूज होता है, इसका ऑप्शन ए आंसर होगा। देखते हैं जूल साइकिल क्या होता है। ये जूल साइकिल का पीवी और टीएस डायग्राम है। तो जूल साइकिल में 2 कांस्टेंट प्रेशर और 2 कांस्टेंट आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होता है, याद रखिएगा। ये कांस्टेंट आइसेंट्रोपिक प्रोसेस एक वन से 2, उसके बाद 2 से 3 कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, 3 से 4 कांस्टेंट आइसेंट्रोपिक एक्सपेंशन और 4 से 1 constant pressure heat rejection. Next question देखते हैं, mixing of fuel and air in case of diesel engine occurs in, तो डीजल इंजन में मिक्सिंग होता है एयर और फ्यूल का इंजन सिलेंडर में, इसका ऑप्शन 2 आंसर होगा। तो ये question H P C L maintenance technician में मैं आया हुआ था, जिसका एग्जाम 1 नवंबर को था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, rotary compressor is use in those cases where, तो रोटरी कंप्रेसर यूज होता है high discharge rate at low pressure is required, इसका option A answer, option 1 answer होगा। तो यही अगर सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर पूछा होता है या सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर होता है रोटरी कंप्रेसर में, रिसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर यूज होता है लो डिस्चार्ज रेट और हाई प्रेशर के लिए रिसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, manganese in steel increases its, तो मैग्नीज से स्टील की हार्डनेस इंक्रीज होती है, इसका ऑप्शन 2 आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, during refrigeration cycle heat is rejected by the refrigerant in a, तो कंडेंसर में रिजेक्ट होता है, इसका ऑप्शन 2 आंसर होगा। देखिए ये रेफ्रिजरेशन साइकिल है, तो इवोपरेटर में हीट ऐड हो रहा है, एक्सपेंशन वाल्व में थ्रॉटलिंग प्रोसेस होता है, देन कंडेंसर में हीट रिजेक्ट हो रहा है और कंप्रेसर में वर्क डन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the metacentric height is the distance between, तो मेटासेंट्रिक हाइट होता है centre of gravity of the floating body and the metacentre, इसका ऑप्शन तीन सही होगा। देखिए ये जी एम है, मेटासेंट्रिक हाइट है, ये पॉइंट एम मेटासेंटर, ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी, यहाँ पे सेंटर ऑफ बॉयंसी, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी और मेटासेंटर के बीच की जो डिस्टेंस जी एम है वही होता है मेटासेंट्रिक हाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें दे रखा है M one equal to one K G, V one equal to two metre per second, M two equal to two K G. तो we to निकालना है इसमें, तो इसका फॉर्मूला होता है संवेग before impact equal to M one V one equal to संवेग after impact M two V two. तो इससे हम लोग निकाल लेंगे we two equal to आ जाएगा वन मीटर पर सेकेंड, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, maximum shear stress in a Mohr cycle is, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है equal to the Mohr equal to radius of Mohr cycle, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। देखिए मोर साइकिल डायग्राम है, तो ये जो डिस्टेंस है स्ट्रेस का स्ट्रेस, और यहाँ पे मैक्सिमम, यहाँ पे मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है जो ये रेडियस है वहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें बोल रहा है सिंपल सपोर्टेड बीम का क्या, जब पॉइंट लोड लग रहा है तो उस पर अगर डब्लू पॉइंट लोड लग रहा है तो इस पर डिफ्लेक्शन होता है डब्लू एल के power three upon E I, ये लेंथ एल है। यही अगर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है सिंपली सपोर्टेड बीम पे तो इसका डिफ्लेक्शन का फार्मूला होता है, ये बीम बी मान लीजिए, ये बीम ए मान लीजिए, इसका फार्मूला होता है पाँच बटा तीन सौ चौरासी डब्लू एल के power three upon E I.
तो इस क्वेश्चन में पूछ रखा है deflection in the centre will be reduced, तो del A upon del B का रेशियो हो जाएगा del A simple supported beam point load के लिए है deflection, del B simply supported beam UDL load के लिए है। तो पॉइंट लोड के लिए डिफ्लेक्शन डब्लू एल के पावर थ्री अपॉन अड़तालीस E I upon del B equal to तीन सौ सॉरी फाइव अपॉन तीन सौ चौरासी डब्लू एल के पावर थ्री ई आई। इसको सॉल्व, सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा five upon eight times, option B इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, normalising of steel is done by, तो heating above critical temperature followed by air cooling, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस में स्टील को क्रिटिकल टेम्परेचर से तीस से चालीस, तीस से पचास डिग्री ऊपर तक गर्म करते हैं, उसके बाद भट्टी में काफ़ी समय तक रखते हैं, उसके बाद एयर कूलिंग करते हैं भट्टी से निकाल के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, if the moment of beam is increase three times then to keep the stress in the beam same the sectional modulus should be. तो बेंडिंग का फॉर्मूला होता है M by I equal to sigma by Y equal to E by R. M bending moment, I moment of inertia, ये स्ट्रेस होता है, E modulus of rigidity, modulus of elasticity और आर रेडियस होता है। तो इसमें M equal to tau Z, Z equal to होता है sectional modulus I by Y. तो अगर एम को तीन गुना करते हैं और स्ट्रेस को कांस्टेंट रखते हैं तो जेड कितना हो जाएगा, तो जेड भी तीन गुना हो जाएगा सेक्शनल मॉडुलस। इसका ऑप्शन वन आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, average cutting speed in machining cast iron by a single point cutting tool high speed steel. इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, बाईस मिनट, बाईस मीटर पर मिनट स्पीड होता है कास्ट आयरन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, एंगल पूछ रखा है एकमे थ्रेड के लिए, तो एकमे थ्रेड का एंगल होता है उनतीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, for a given compressor ratio to reduce the tendency of tendency to knock in an S I engine, तो टेंडेंसी नॉकिंग कम करने के लिए स्पार्क टाइम में भी रिट्राइड, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, exhaust gas recycling in the S I engine is use to reduce, S I engine में रिसाइकलिंग एग्जॉस्ट गैस का यूज करते हैं तो किसको कम करने के लिए, तो एनओएक्स को कम करने के लिए, the formation of NOx, option three answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एन इम्पल्स हाइड्रोलिक टर्बाइन, तो इसका ऑप्शन फोर आंसर होगा, operates by initial complete conversion to potential energy to kinetic energy. देखिए इम्पल्स टर्बाइन का डायग्राम है, तो मेन पार्ट है इसका, यहाँ पे वाटर स्टोरेज रहता है और ये वाटर पेन स्टोक के द्वारा बकेट पे वाटर जेट्स टकराता है बकेट पे, तो ये बकेट घूमने लगता है, सो पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो जाता है काइनेमेटिक एनर्जी में और इम्पल्स टर्बाइन ऑपरेट होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, casting defect developing due to inadequate venting, तो ब्लो होल होता है, इसका ऑप्शन टू आंसर होगा। हॉट क्रैक्स होता है असमान ठंडा के कारण, अगर टेम्परेचर एक समान टेम्परेचर पे ठंडा ना किया जाए तो हॉट क्रैक्स हो जाता है सरफेस पे, तो कूलिंग एक समान होना चाहिए, नहीं तो हॉट क्रैक्स उत्पन्न होगा। इंक्लूजन होता है, प्रॉपर क्लीनिंग नहीं करते हैं पोरिंग से पहले, इसकी वजह से। और कोल्ड शट होता है जब पोरिंग करते हैं दो पॉइंट से, तो जो रनर पोरिंग करते हैं तो जो मेटल का टेम्परेचर अलग अलग रहता है दोनों पॉइंट से पोरिंग का, तो जब वो पॉइंट किसी पॉइंट में मिलते हैं तो वहाँ पे कुछ ऐसे टाइप का बन जाता है, ठंडा होता है तो वही कोल्ड शट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, single point thread cutting tools should ideally have. Single point thread cutting tool के लिए जीरो रेक एंगल होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, cementite carbide tool are usually provided with. Cementite carbide tool में होता है negative back rake angle, negative back rake angle. Next question देखते हैं, which of the following surface hardening process needs no quenching. तो नाइट्राइडिंग में क्विंचिंग की आवश्यकता नहीं होती है। इंडक्शन हार्डनिंग और फ्लेम हार्डनिंग में वाटर या ऑयल में क्विंचिंग करते हैं, केस हार्ड कार्बोराइजिंग में भी क्विंचिंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not considered basic parameter for arc welding. तो प्रेशर से कोई मतलब नहीं होता है, इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which which one of the following operations is carried out at minimum cutting velocity if the machine are equally rigid and the tool work materials are the same. इसका ऑप्शन फोर आंसर होगा, मिलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, the material used for coating the electrode is called. तो कोटिंग के लिए जो मटेरियल यूज करते हैं उसको फ्लक्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं twenty four, which of the following has least percentage of carbon. तो रॉट आयरन में कार्बन का परसेंटेज सबसे कम होता है जीरो पॉइंट जीरो वन के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five, profile of gear tooth can be checked by. तो profile of gear tooth check होता है ऑप्टिकल प्रोजेक्टर से, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty six, thread angle of V S W thread in degree is. तो थ्रेड एंगल होता है वी एस डब्ल्यू का पचपन डिग्री फिफ्टी फाइव, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डक्टिलिटी, तो ये रिलेटेड है टेंसाइल टेस्ट से। टफनेस, तो ये रिलेटेड है इम्पैक्ट से। एंड्योरेंस लिमिट फटीग टेस्ट से। Resistance of penetration hardness test है, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in a micrometer if zero graduation of the thimble is above the datum line when the force are in contact the error is negative होगा, इसका ऑप्शन टू सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट में चेंज करना है तो इसका फॉर्मूला ये है, देखिए इसको जब रखेंगे हंड्रेड यहाँ पे तो ये आ जाएगा दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the difference between dry bulb and wet bulb temperature increases as air, तो ये होगा बिकम ड्रायर, इसका ऑप्शन टू आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a couple is formed when two equal and unlike parallel force acting on a body, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। देखिए ये लाइन है, यहाँ पे एक फोर्स लग रहा है और यहाँ पे एक फोर्स लग रहा है तो एक कपल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the motion transmitted between teeth of two spur gears is generally, तो मोशन ट्रांसमिट होता है partially sliding and partially rolling दो स्पर गियर के बीच में, इसका ऑप्शन फोर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, enlarging an existing circular hole with a rotating single point tool is called boring होता है। सिंगल पॉइंट टूल के द्वारा छिद्र को बड़ा करना, करने के प्रोसेस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्लग गे, plug gauge is use to measure, तो प्लग गेज यूज होता है होल साइज को मेजर करने के लिए, इसका ऑप्शन टू आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the electric resistance welding operates with high current and low voltage, इसका ऑप्शन टू आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, the thermal efficiency of Carnot heat engine is forty percent, the coefficient of performance of refrigerator working within same temperature limits would be. देखिए इसका फॉर्मूला होता है एक, efficiency of Carnot cycle heat engine equal to one upon C O P of heat pump. तो यहाँ पे एफिशिएंसी दे रखा है फोर्टी परसेंट, मतलब पॉइंट फोर लिख लेंगे, equal to one upon C O P of heat pump.
तो यहाँ से C O P of heat pump आ जाएगा equal to one upon point four, और इसका एक फार्मूला होता है C O P of heat pump minus one equal to C O P of refrigerator. तो हम लोग को सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर निकालना है यहाँ पे, तो सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर हो जाएगा R equal to ten upon four minus one, one upon point four को लिख सकते हैं ten upon four equal to आ जाएगा six upon four equal to one point five. इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें टी वन ये गिवन है, ये टी टू है, ये टी थ्री है। तो इक्विवेलेंट एफिशिएंट पे टी वन पूछ रखा है, टी टू पूछ रखा है। टी टू इक्वल टू होता है इसका formula under root T one into T three equal to हो जाएगा six hundred into sorry four hundred into nine hundred. तो ये हो जाएगा twenty into thirty equal to six hundred kelvin. इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which electric motor is best for farmers in respect of working maintenance. तो इसका ऑप्शन वन आंसर होगा इंडक्शन मोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इन एन आर्क वेल्डिंग, तो आर्क वेल्डिंग में होता है flux is coated on the electrode, इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is not a part of petrol engine. तो फ्यूल इंजेक्टर डीजल इंजन का पार्ट है, इसका ऑप्शन बी आंसर होगा fuel engine, fuel injector. Next question देखते हैं, a gear having thirty teeth drives another gear having ten teeth, if the driven gear runs at 540 RPM the speed of driving gear. तो इसका फॉर्मूला होता है N one upon N two equal to T two upon T one. तो एन वन दे रखा है पाँच सौ चालीस अपन एन टू निकालना है, टी टू तीस टी वन टेन। तो एन वन यहाँ से आ जाएगा वन एट्टी, इसका ऑप्शन वन आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in belt pulley power transmission formula. तो N one D one equal to N two D two, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, size of cut in hand chaff cutter is regulated by, तो इसका आंसर डी होगा, all of above, speed of fitting, speed of knives, number of knives. Next question देखते हैं, application of insecticide and fungicides by spraying is controlled by, तो इसका ऑप्शन वन आंसर होगा, चेंजिंग नोजल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in level survey of observation are checked by, तो इसका ऑप्शन टू आंसर है, sum of rises minus sum of falls equal to sum of B C minus sum of F C. Next question देखते हैं, centrifugal pumps are most suitable and economical for farmers in general due to variable lift, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। सीड ड्रिल और यूज फॉर, तो सीड ड्रिल यूज होता है seed dropping, maintain seed rate, maintain row space, इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, to calculate brake horse power of an engine formula, तो इसका फॉर्मूला होता है P L A N N upon seventy five. Next question देखते हैं, arc blow is, arc blow होता है वेल्डिंग डिफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which part of plough is made wear resistant by using chilled cast iron, तो ये थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है क्वेश्चन, इसका आंसर टू होगा शेयर।
घिसाव को कम करने के लिए हल के किस भाग को चिल्ड कास्ट आयरन से बनाते हैं? तो उसको फाल को बनाते हैं। हिंदी में थोड़ा सही दिख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, plough clearance is measured from, तो मेजर होता है surface of the soil to hitch point. Next question देखते हैं, draft is implement is affected by, तो इसका आंसर होगा फोर, ऑल ऑफ होगा, seed of implement, type of fall, type of soil, size of implement. Next question देखते हैं, area irrigated by person will per day is, तो इसका option one point five hectare. Next question देखते हैं, speed of driven pulley is calculate formula D one N one equal to D two N two. Next question देखते हैं, steel use in construction of agriculture implements, तो इसका आंसर होगा all of these, mild steel, carbon, high carbon steel, soft sinter steel. Next question देखते हैं, plough clearance is distance under beam to ground, इसका ऑप्शन वन आंसर होगा। ये सब क्वेश्चन एग्रीकल्चर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्क्रेपर is used for, तो स्क्रेपर यूज होता है लेवलिंग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in an induction motor rotor speed is always, rotor speed होता है always less than the stator speed. Which of the following is an unexcited single phase synchronous motor, तो इसका ऑप्शन थ्री आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which motor has more starting torque, तो डीसी मोटर इसका आंसर होगा जिसमें ज़्यादा टार्क लगता है स्टार्टिंग के टाइम में। Which method can be use to absolute measurement of resistance, तो रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए Wheatstone bridge method use करते हैं, इसका ऑप्शन टू आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the eddy current losses in the transformers occurs in, तो एडी कोर होगा इसका ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अल्टरनेटर्स आर रेटेड इन, तो इसका आंसर वन होगा के वी ए।
ये सब इलेक्ट्रिकल का क्वेश्चन है। The electrical power in the circuit can be expressed by, तो इसका ऑप्शन डी आंसर होगा। Method of improving power factor, इसका भी ऑप्शन आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 69 का आंसर 3 होगा। Ohm law deal with the relation between current and voltage, इसका ऑप्शन 3 आंसर होगा। टेक्निकल का हो गया क्वेश्चन लगभग सारा क्वेश्चन। अब नॉन टेक्निकल का बचा हुआ है सेक्शन बी, तो ये आप लोग खुद से ही देख लीजिएगा। नॉन टेक्निकल मैं पीडीएफ अपने telegram ग्रुप में डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। और इसके प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, एग्जाम पैटर्न और सिलेबस का एक वीडियो बनाया हूँ, इसके डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा इस वीडियो के। Thanks friend, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को मेरे। ये नॉन टेक्निकल का खुद से देख लीजिएगा आप लोग।